Good morning everyone, welcome to the channel. आज हम the Hindu का ये वाला editorial डिस्कस करने वाले हैं। तो today it is twenty eighth of November और आज के the Hindu में ये editorial आया है जो कि India के population problem को बेसिकली डिस्कस करता है और बताने की कोशिश करता है कि किस तरीके से India का जो नॉर्थ और साउथ स्टेट्स का डिवाइड है वो काफ़ी India के लिए घातक हो सकता है आगे आने वाले समय में। तो ये जी ये editorial रुक्मिणी एस के द्वारा लिखा गया है। ये डेटा जर्नलिस्ट हैं चेन्नई में और रामकृष्ण श्रीनिवासन ने कंट्रीब्यूट किया है इस डेटा एनालिसिस पे। तो पूरे editorial में बेसिकली बात हुई है कि रेट्स ऑफ फर्टिलिटी जो हैं falling fast enough in parts of India that population declines are on the horizon. Population declines are on the horizon. इसमें अब हमें मेन बातें क्या करनी है, तो आप इस पहले स्टेटमेंट से देख सकते हो दोस्तों कि India का प्रॉब्लम क्या है। Population अगर कम होती है, population अगर डिक्लाइन होती है, तो इसका मतलब है कि वर्कफोर्स अवेलेबिलिटी कम हो जाएगी हमारे पास। और population अगर बढ़ती है तो इसका मतलब है कि हमारे पास अवेलेबल रिसोर्सेज पे प्रेशर है। और India को कहा जा रहा है कि ये दुनिया की सबसे बड़ी पॉपुलस कंट्री बन जाएगी 2023 तक। चाइना को भी हम सरपास कर लेंगे जो करंट हमारे population ट्रेंड चल रहे हैं। तो अगर population डिक्लाइन होती है तो लो वर्कफोर्स है, इसका मतलब वर्कफोर्स का प्रॉब्लम तो हमारा सॉल्व हो जाएगा, लेकिन population इंक्रीज होने से हमारे जो रिसोर्सेज पे प्रेशर आएगा उसका क्या होगा। अब इसको ही हमें ऐसे चेक, चेक करना है कि जो India की यूनिक population problem है इसमें India क्या कर सकता है। तो इस editorial analysis on Depopulation में हम आज डिस्कस करने वाले हैं क्या है ग्लोबल डिबेट Depopulation में, क्या है रिप्लेसमेंट रेशियो का महत्व, क्या है वर्ल्ड population प्रॉस्पेक्ट में कहा गया यूनाइटेड नेशंस द्वारा, India के प्रॉब्लम्स क्या हैं एजिंग population के, तीन ग्रेट चैलेंजेस और नॉर्थ साउथ डिवाइड। तो इन पैरामीटर्स पे हम आज के editorial को खत्म करने का, समझने का कोशिश करेंगे। This was Harshvardhan Tripathi. So I hope you got the entire idea of the editorial. Now moving further ahead, the problem is that India 1.7 billion population हो जाएगा 2063 तक और वर्ल्ड्स population जो है वो 2086 तक बढ़ती रहेगी। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि क्या है ग्लोबल ट्रेंड population इंक्रीज का। 1 बिलियन 1804 में 1 बिलियन थी और लगभग 200 सालों में, 220 सालों में हम 8 बिलियन हो गए हैं। तो ये जो population लगातार ट्रेंड हो रही है, इससे कुछ कंट्रीज को तो फ़ायदा है पर कुछ कंट्रीज को नुकसान भी है। जो population प्रॉस्पेक्ट आया यूनाइटेड नेशंस का, यहाँ पे आप देख सकते हैं वही सेम बात कही गई कि 1990 में 5.3 बिलियन समथिंग थे और वहीं 2100 तक हम 11.2 बिलियन हो जाएँगे, यानी कि 2022 में 8 बिलियन है, 2050 में 9.8 बिलियन हो जाएँगे, 2100 तक 11.2 बिलियन हो जाएँगे। तो इतनी जगह नहीं है हमारे, अ, वर्ल्ड में, हमारी दुनिया में, हमारे गोले में रहने की।
तो अब हम देख लेते हैं कि India के पास क्या population का प्रॉब्लम है। तो India जो है, जो वर्ल्ड जो है वो आठ बिलियन population टच कर गया अक्टूबर 2022 में। चाइना का जो population है वो डिक्लाइन कर रहा है और India का population अभी राइज कर रहा है। अगले 40 साल तक भारत की आबादी लगातार बढ़ती रहेगी। इसी के साथ साथ इसी के साथ साथ हालाँकि एयर क्वालिटी बेकार होने की वजह से, व्हीकुलर पॉल्यूशन ज़्यादा होने की वजह से लाइफ एक्सपेक्टेंसी को कम हो, कम होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी इंसान की बढ़ती हुई नज़र आ रही है क्योंकि मेडिकल और हेल्थ केयर एडवांसमेंट काफ़ी ज़्यादा हो चुका है। आप यहाँ पे यूनाइटेड नेशंस के डेटा में देख सकते हैं कि 1990 से 1995 के बीच में 65 इयर्स थी और 2095 से 2100 में अगले 100 सालों में ये 83 इयर्स हो जाएगी। अब ये प्रॉस्पेक्ट्स है, ये प्रोजेक्टेड ग्लोबल लाइफ एक्सपेक्टेंसी है। अगर कोई इमरजेंसी आ गई, लोग सडनली मरने लगे, सेहत बुरी होने लगी, तो हमें चेक करना पड़ेगा कि क्या ये प्रॉस्पेक्ट सही था या गलत था, बट हम प्रॉस्पेक्ट्स को फैक्ट्स नहीं मानते। India की लाइफ एक्सपेक्टेंसी खुद 1950 में 35.21 थी। आप समझ सकते हो कि क्या हेल्थ स्टेटस था उस टाइम पे, कितना बुरी हेल्थ कंडीशन थी, और वो 2100 तक 81.96 इयर्स हो जाएगी। तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी का बढ़ना अच्छी बात है, it's a good sign, it's a good sign that आपका हेल्थ इंडिकेटर जो है वो सही चल रहा है, आपकी हेल्थ सर्विसेज बढ़िया हैं। लेकिन अगर ये इंक्रीजिंग population के साथ हुआ, अगर ये population इंक्रीज के साथ हुआ, तो यहाँ पे दोस्तों हमारे लिए तकलीफ की बात है। इसीलिए India को अभी करंटली अपनी लाइफ एक्सपेक्टेंसी 70.19 जो है, कहीं कहीं पे आप डेटा 69.71 ईयर्स का भी देखोगे, ये जो वेरिएशन है इसी में India चल रहा है 2022 में। तो ये आप समझ गए कि किस तरीके से चीज़ें इंटर रिलेटेड हैं। अभी India को क्यों ऑथर कह रहा है कि India को स्टेप इन करने की ज़रूरत है? India को स्टेप इन करने की इस वजह से ज़रूरत है क्योंकि हमारे यहाँ पे ये सारी दिक्कतें हैं जिसको हम एड्रेस नहीं करते। क्या महिला और पुरुष equitable sharing of household work नहीं है, बराबरी से काम नहीं करते, और ये कोविड के दौरान सबसे ज़्यादा देखा गया। Subsidised child health care facilities भी अवेलेबल नहीं है, और महिला को अपने जॉब या अपने करियर, मतलब फैमिली या करियर में, जॉब या करियर फैमिली में किसी एक को चुनना पड़ता है। तो ये प्रॉब्लम है हमारे यहाँ पे, फीमेल वर्कफोर्स की कमी देखी जाती है। इमिग्रेशन में बैरियर्स हैं, इमिग्रेशन में बैरियर्स लगा रखे हैं। पहले तो इमिग्रेशन में बैरियर्स कंट्री स्पेसिफिक हैं, जैसे कि अभी यूके ने डिसाइड किया है, ऋषि सुनाक के द्वारा यूके ने डिसाइड किया है कि वो एजुकेशन में बैरियर लगाएँगे because population काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है, इमिग्रेशन से प्रॉब्लम्स भी हैं। तो इमिग्रेशन की अपनी यूनिक प्रॉब्लम्स हैं एक कंट्री को, और हमारे यहाँ पे India में स्टेट टू स्टेट इमिग्रेशन का भी प्रॉब्लम है। बहुत ही कम ऐसा होता होगा कि कोई भी दिल्ली में रहने वाला व्यक्ति या नॉर्थ जम्मू कश्मीर में रहने वाला व्यक्ति वो दिल्ली आए काम करने या दिल्ली में रहने वाला व्यक्ति चेन्नई जाए काम करने के लिए। बहुत कम ऐसा होता है कि गुजरात का व्यक्ति नॉर्थ ईस्ट जाए या नॉर्थ ईस्ट का व्यक्ति गुजरात जाए। तो स्टेट टू स्टेट माइग्रेशन की भी प्रॉब्लम है। और इससे अल्टीमेटली क्या हो रहा है, इससे ये हो रहा है कि वर्किंग एज population जो है भारत में वो एड्रेस नहीं कर पा रही है रिक्वायरमेंट्स को। और पूरी दुनिया में क्या प्रॉब्लम हो रही है, पूरी दुनिया में प्रॉब्लम ये हो रही है कि वर्किंग एज population के लोग उन कंट्रीज में काम पहुँच नहीं पा रहे काम करने के लिए जिनमें population डिक्लाइन देखा जा रहा है। तो ये समझने वाली बात है कि ये इसलिए India को स्टेप इन करने की ज़रूरत है। टोटल फर्टिलिटी रेट की अगर भारत की बात करें तो भारत का टोटल फर्टिलिटी रेट पहले 2.2 था और अभी 2 हो गया है। आप सोच रहे होंगे कि दो तो होना सही है, हम दो हमारे दो। देखिए एक कंसेप्ट आता है एक India में, मतलब उसमें फर्टिलिटी रेट में ही एक कंसेप्ट आता है रिप्लेसमेंट रेशियो का। रिप्लेसमेंट रेशियो क्या होता है? रिप्लेसमेंट रेशियो ये कहता है कि अगर टोटल फर्टिलिटी रेट यानी कि एक महिला जिंदगी में अपने जीवन काल में अगर वैलिड एज की है तो अगर दो से ज़्यादा बच्चों को जन्म देती है, यानी 2.1 का एवरेज आ रहा है फर्टिलिटी रेट में चिल्ड्रन पर वुमेन, उसको हम कहते हैं रिप्लेसमेंट लेवल फर्टिलिटी। 2.1 मेंटेन होना बहुत ज़रूरी है और अगर 2.1 के नीचे कोई भी आपका फर्टिलिटी रेट है तो ये इंडिकेट करता है कि generation is not producing enough children to replace itself. ठीक है, eventually leading to an outright reduction in population, eventually leading to an outright reduction in population. तो आपको रिप्लेसमेंट लेवल बनाना है तो 2.1 टच करना है और India 2.1 पे अभी नहीं है, India 2 पे है। ठीक है, तो why is fertility, fertility in India decreasing? इसका एक कारण ये हो सकता है कि इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट्स लोगों के बढ़ रहे हैं, इनकम बढ़ रही है, तो उसमें सूझबूझ, समझदारी, family planning, decision making, access to education सब कुछ बढ़ रहा है। दूसरा ये है कि फीमेल्स जो हैं वहाँ पे वो हेल्थ और एजुकेशन का एक्सेस ठीक ठाक पा रही हैं कुछ जगहों पे, तो हमारा जो फर्टिलिटी का रेट है वो डिक्रीज हो रहा है। और कुछ स्टेट्स India के ऐसे हैं जिन्होंने रिप्लेसमेंट रेशियो टच कर लिया है, whereas there are some areas who haven't, and this is the cause of concern. India में जो fertility rate, total fertility rate का डिस, डिस, जो वेरिएशन है वो काफ़ी ज़्यादा स्टेट टू स्टेट वेरी कर रहा है। अब वहीं पे हमने स्टेट वाइज फर्टिलिटी की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्लू लाइन और ऑरेंज और, अ, डार्क रेड कह सकते, कह सकते हैं आपको देखने को मिलेगा कि वेस्ट बंगाल से लेके महाराष्ट्र तक का जो फर्टिलिटी रेट है 1.6 से 1.8 है, यानी कि ये तो रिप्लेसमेंट रेशियो को टच भी नहीं कर रहा है। जम्मू एंड कश्मीर कर्नाटका का समवेयर अराउंड दिस आपको दिखाई देगा, वेराज उड़ीसा का आपको एग्जैक्ट रिप्लेसमेंट रेशियो टच करता हुआ दिखाई देगा। और यहाँ पे आप देखेंगे कि बिहार में फर्टिलिटी रेट बहुत ज़्यादा है, मध्य प्रदेश में और यूपी में और राजस्थान में और झारखंड में, इन सभी स्टेट्स को हम क्लब कर सकते हैं एक साथ, जहाँ पे access to health care, contraceptive, family planning जैसी चीज़ें नहीं है। तो ये जो स्टेट वाइज डिफरेंस है फर्टिलिटी का, इससे बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 ने प्रेडिक्ट किया था कि इंडिया का अर्बन फर्टिलिटी रेट जो है 2019-2021 में 1.6 रहेगा। साउथ स्टेट्स में आप देख सकते हो, जैसा कि मैंने आपको बताया, तमिलनाडु हो गया, केरला हो गया, महाराष्ट्र हो गया, इन सब में आपको पॉपुलेशन डिक्लाइन देखने को मिलेगा। और जहाँ पे लार्जर फर्टिलिटी रेट है वहाँ पे भी रिप्लेसमेंट रेशियो टच नहीं कर पा रहे हैं। उसका कारण क्या है? उसका कारण यह है कि हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पुअर है, यानी कि इनमें अगर फर्टिलिटी रेट ज़्यादा भी है तो रिप्लेसमेंट रेशियो फिर भी नहीं टच कर पा रहे। बच्चे पैदा तो हो रहे हैं पर सर्वाइव नहीं कर पा रहे। तो इनके इम्पैक्ट्स क्या होंगे? हमारी पॉपुलेशन बूढ़ी होती चली जाएगी, बूढ़ी होने के साथ वर्कफोर्स की कमी आ जाएगी, सोशल असिस्टेंस प्रोग्राम में प्रेशर आ जाएगा, और उससे होगा क्या, contribution to economic growth less होगा, लेकिन प्रेशर पेंशन रिसोर्सेज पे बढ़ता चला जाएगा। इकोनॉमिक डिपेंडेंस उन कंट्रीज पे हो जाएगी हमारी जो वर्कफोर्स प्रोवाइड करते हैं, और एजिंग वुमेन के लिए बढ़ बदलते दौर में, बदलते समय में दिक्कतें ज़्यादा हो सकती हैं। इंडिया कैसे इन सारे इश्यूज को रिजॉल्व कर सकता है? How can India resolve this issue particularly with the southern states? India कोशिश कर सकता है कि स्टेट माइग्रेशन, स्टेट माइग्रेशन बढ़े और कुछ ऐसी इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज क्रिएट की जाएं सदर्न स्टेट्स में जो कि एम्प्लॉयमेंट को जनरेट कर सकें। एंटी फेमिनिज्म और एथनिक सुपीरियॉरिटी जैसे कंसेप्ट्स को स्टेट्स को अवॉइड करना चाहिए, एक होलिस्टिक अप्रोच लेनी चाहिए। तो बिहेवियर ऑफ स्टेट्स में बदलाव आने की ज़रूरत है। इस इसके जीते जाते एग्जाम्पल हैं तमिलनाडु और बिहार, जहां पे हमेशा माइग्रेशन कम होता है इन दोनों फैक्टर्स के कारण। फर्दर ऑथर ने कहा कि फ्यूचर कहाँ लाई करता है, तो ऑथर ने कहा कि जो वर्किंग एज पॉपुलेशन है वो नॉर्थवर्ड शिफ्ट करेगी, नॉर्थवर्ड शिफ्ट करेगी क्योंकि वहाँ पे वर्कफोर्स ज़्यादा होगा। केरला और तमिलनाडु डिक्लाइन फेस कर रहे हैं इमिग्रेशन रेट्स में, जबकि वो ऑपोजिट क्लेम करते हैं। तो इसका मतलब ये है कि केरला और तमिलनाडु का वर्कफोर्स भी नॉर्थ साइड मूव करेगा। लेकिन एक डिफरेंस है, यहाँ पे केरला और तमिलनाडु में स्किल्ड वर्कफोर्स है। और स्किल्ड वर्कफोर्स क्यों है? क्योंकि लिटरेसी रेट, लिटरेसी रेट काफ़ी अच्छे हैं। ठीक है, people from these states are moving northwards in search of livelihood. States like Karnataka and New Delhi, Karnataka और न्यू दिल्ली के माइग्रेशन में बढ़ोतरी है माइग्रेशन हो रहा है और उनको population डिक्लाइन की समस्या से डील नहीं करना पड़ेगा। तो लास्ट में India के पास तीन यूनिक चैलेंजेस बचते हैं और तीन यूनिक सोल्यूशंस हैं कि हमारा जो सेक्स रेशियो है हमें उसको सुधारने की कोशिश करना चाहिए, नॉर्थ साउथ डिवाइड जो है उसको कम करने की कोशिश करनी चाहिए in terms of literacy rate, in terms of gross enrolment in higher education which means skilled workforce. South workers फिर भी रिप्लेसेबल नहीं है नॉर्थ वर्कर्स से क्योंकि उनके पास कला है और यहाँ नॉर्थ वर्कर्स में लेबर फोर्स ज़्यादा है। और तीसरा आखिरी ऑथर कहता है कि शार्प हिंदू मुस्लिम टोन जो है वो रिमेन्स अ प्रॉब्लम, यूनिटी में प्रॉब्लम करता है, जबकि फर्टिलिटी रेट दोनों रिलीजन्स के कन्वर्ज कर रहे हैं, एक जैसे हैं। तो यहाँ पे ऑथर ने लास्ट में सजेस्ट किया कि हमें कुछ ऐसी अप्रोच लेनी है कि वेलफेयर ऑफ द पीपल को हम बैलेंस कर सकें उनकी वल्नरेबिलिटी टू इकोनॉमिक फैक्टर्स के साथ, क्योंकि ये population से डिपेंडेंट है, और economic productivity of the country को ध्यान में लेके चलें और Depopulation में नॉर्थ और साउथ स्टेट्स को इन्वॉल्व करें। So this was a pretty much direct analysis of the entire editorial. Try to read the editorial, try to corroborate it with these facts. So this was Harshvardhan Tripathi signing off. I'll see you guys in the next analysis.